UPSC में दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, एक है अंडरस्टैंडिंग और दूसरी होती है एक्सप्रेशन, एक्सप्रेस करना अपने आप को, अपने थॉट को। अंडरस्टैंडिंग का मतलब ये हो गया कि आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी है या नहीं है इसके बारे में, और दूसरा होता है एक्सप्रेस करना, यानी कि क्या आप उस चीज़ को आंसर राइटिंग के फॉर्मेट में तब्दील कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। नॉर्मली एस्पिरेंट्स कंसेप्ट क्लैरिटी पर तो बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आंसर राइटिंग जो होती है उस पर वो ढीले पड़ जाते हैं, और यही कारण होता है कि चीज़ें आने के बावजूद भी कहीं ना कहीं सिलेक्शन में प्रॉब्लम आ जाती है। कई लोगों को ये भी दिक्कत होती है कि लिखना तो ठीक है, लेकिन हम लोग लिखें कैसे, उसको Schedule में कैसे लेकर के आएँ। चाहते तो हैं लिखना, लेकिन टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है। तो इन सब चीज़ों के लिए answer writing, daily answer writing program launch किया जा रहा है। इस डेली आंसर राइटिंग प्रोग्राम में डेली बेसिस पर पाँच क्वेश्चंस रहेंगे, जिसका हम लोग मॉर्निंग में क्वेश्चन दे दिए जाएंगे जिससे आप अटेम्प्ट कर सकें। शाम में हम लोग इसका डिस्कशन और उसकी इवैल्यूएशन वीडियो और इवैल्यूएशन जो आपके आंसर्स की रहेगी वो भी करके दे दी जाएगी। ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको मॉडल आंसर्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे लिख करके हैंड रिटन फॉर्मेट में, ताकि आपको ये आइडिया लगे कि कहाँ पर हमारी कमी रह जा रही है। अगर कहीं पर स्ट्रक्चरिंग प्रॉब्लम है तो भी आपको क्लियर रहे कि यहाँ पर स्ट्रक्चरिंग इस तरीके से करनी है। कहीं पर अगर आपको कंटेंट में प्रॉब्लम आ रही है तो कंटेंट भी आपको क्लियर हो जाए कि क्या कंटेंट इसमें लिखना चाहिए। और इन सबसे अलावा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि क्वेश्चन को समझना। तो जब आप क्वेश्चन को अच्छे समझ जाएंगे तो आसानी से उसका आंसर भी कर सकते हैं। यहाँ पर दो चीज़ें, आपका जो डिस्कशन है और साथ ही साथ में जो आपके मॉडल आंसर्स होंगे, इन दोनों से आपको काफ़ी हद तक क्लैरिटी आ जाएगी कि हमें किस क्वेश्चन को किस तरीके से और किस एंगल में ले जा करके लिखना होता है। यहाँ पर हम लोग शुरू करेंगे बेसिक से और एडवांस लेवल तक जाएंगे। नॉर्मली जो पांच क्वेश्चन आपके पास रहेंगे, इन पांच क्वेश्चन में बेसिक से लेकर के एडवांस दोनों ही तरीके के आपके पास में क्वेश्चन रहेंगे, ताकि आपको शुरुआत से एक प्रैक्टिस रहे। इन सब के अलावा इस प्रोग्राम की सबसे इंपॉर्टेंट बात यही रहेगी कि आप टाइम मैनेज करना सीख जाएंगे, क्योंकि जब आप पांच क्वेश्चन एक घंटे के अंदर में लिखना शुरू कर देंगे तो आपके जो ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में वो आसानी से फिर टैकल किए जा सकेंगे। ये सभी आपके प्रैक्टिस पर ही निर्भर करता है। जब आप प्रैक्टिस किए रहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा और इस चीज़ को हैबिट में ले आ देंगे, एक साल की जो मेहनत रहेगी वो आपके हैबिट में आ जाएगी। और अल्टीमेटली जब आप एग्जाम में ट्वेंटी क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ऑलरेडी आपको वो चीज़ हैबिट में आ रखी है। यहाँ पर जब हम इवैल्यूएशन करेंगे तो आपको वन टू वन फीडबैक भी दिया जाएगा, पर्सनल बेसिस पर दिया जाएगा, ताकि आपको एक रास्ता मिले कि हमें किस तरीके से हमें आगे बढ़ना है, लिखना कैसे है, चीज़ों को देखना कैसे है। जो क्वेश्चंस होंगे UPSC पैटर्न पर ही होंगे, कंटेम्प्रेरी बेसिस के होंगे, क्वेश्चंस करंट अफेयर के बेसिस पर भी लेकर के आ जाएंगे, लेकिन again basic to strong, basic to advance level पर ही फोकस किया जाएगा। इस प्रोग्राम की शुरुआत फिफ्टीन अक्टूबर से की जा रही है। इसके लिए आप एनरोलमेंट कर सकते हैं। एनरोलमेंट के लिए सिक्स नाइन्टी नाइन पर मंथ आप कर सकते हैं। यूट्यूब मेंबरशिप लेनी है आपको, यूट्यूब मेंबरशिप लेकर के आप देख सकते हैं। यूट्यूब मेंबरशिप कैसे लेनी है ये आपको अभी आगे वीडियो के फॉर्मेट में बता दिया जाएगा।
अगर किसी तरीके की कोई क्वेरी होती है तो आप ईमेल करके या व्हाट्सएप करके आप अपनी क्वेरी को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ईमेल के लिए recognitionias@gmail.com पे अपने क्वेरी को लिख करके भेज दीजिएगा। तो ये थी आंसर राइटिंग के प्रोग्राम की डिटेल।
आंसर राइटिंग की मेंबरशिप लेने के लिए आपको करना ये है कि आप कोई सी भी एक वीडियो ओपन कर लीजिए Recognition IAS की। ओपन करने के बाद में आप यहाँ पर नीचे देखेंगे ज्वाइन बटन है। ज्वाइन बटन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का एक मेंबरशिप विंडो ओपन हो जाएगा। इसमें आप डेली आंसर राइटिंग पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप ज्वाइन बटन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में फिर आपको यहाँ पर पेमेंट पेज आ जाएगी। यहाँ पर पेमेंट लेने के बाद में आप यहाँ पर जो भी वीडियोज़ हैं, जो भी बेनिफिट्स ऑफ द कोर्स हैं, वो एक्सेस कर पाएंगे। मेंबरशिप लेने के बाद में एक बार कम्युनिटी सेक्शन पे चले जाइए। कम्युनिटी सेक्शन में देख लीजिए कि आपके लिए क्या-क्या पोस्ट ओपन हुई है। वहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कि इस कोर्स में क्या-क्या चीज़ें हैं। एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो मेंबरशिप होती है वो कम्प्लीटली गूगल के द्वारा मैनेज की जाती है। इसमें हमारा कोई भी रोल नहीं होता है। आपको अगर किसी तरीके की पेमेंट प्रॉब्लम आती है या फिर पेमेंट फेलियर होती है तो घबराना नहीं है, ये गूगल वापस से आपको मतलब आपका रिफंड कर देगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप बाद से दूसरे कार्ड के साथ में इसको ट्राई कर सकते हैं और अपनी मेंबरशिप को ले सकते हैं।
हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया क्या-क्या चीज़ें हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आंसर राइटिंग की डेवलपमेंट। वो लोग जो टेस्ट सीरीज़ करना चाहते हैं या फिर Geography Optional की फुल वीडियो करना चाहते हैं, उन दोनों लोगों के लिए यहाँ पर वीडियो सजेशन में दी गई है। आप इन दोनों वीडियो को देख करके आपको आइडिया लग जाएगा कि किस कोर्स में हमें एनरोलमेंट करना है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much, bye bye.